नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Cyber Cafe HP में। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि इस चैनल पे आपको HPpolice paperleak के मामले में अपडेट मिलती रहती है। दोस्तों, एक बड़ा अपडेट जो है paperleak में सामने आया है, क्योंकि अभी जो है इसमें नाम आया है पुलिस Head Constable और पूर्व SP का, जो कि आपके सिरमौर नाहन का बताया जा रहा है। तो क्या है पूरी अपडेट, आप यहाँ पे देख सकते हैं। हिमाचल पुलिस भर्ती के paperleak मामले में अब बड़ी हस्तियां के नाम आमने नाम सामने आने लगे हैं। मामले की जांच जैसे जैसे आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे इस मामले में नए खुलासे हो रहे हैं। इस मामले के तार अब सिरमौर जिला से भी जुड़ गए हैं। सिरमौर जिला के एक पूर्व SP और नाहन में तैनात एक पुलिस Head Constable का नाम भी मामले में सामने आया है। बताया जा रहा है कि पूर्व SP के नज़दीकी Head Constable ने चार लाख रुपए में अभ्यर्थी को पेपर उपलब्ध करवाए। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बड़ी न्यूज़ जो है यहाँ पे सामने आ रही है कि जो Head Constable है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट के और पूर्व SP के जो नज़दीकी है, तो इन्होंने जो है चार चार लाख में पेपर यहाँ पे उपलब्ध करवाया गया है। मामले में अब जांच कर रही एसआईटी इन दोनों से पूछताछ करेगी। बता दें कि पुलिस भर्ती paperleak मामले की जैसे जैसे जांच आगे बढ़ रही है, इस मामले की गिरफ्तारियां भी बढ़ रही हैं। जांच टीम ने अब तक चौदह लोगों को गिरफ्तार किया है। वहीं इस paperleak मामले में के तार अन्य राज्यों से भी जुड़ने से शुरू हो गए हैं। बता दें कि चार चार लाख में पुलिस भर्ती का पेपर बेचने वाला नाहन में तैनात Head Constable का नाता पहले भी विवादों में रहा है। इस Head Constable पर कैंटीन का सामान चोरी करने का भी आरोप है, जिसकी पुलिस जांच कर रही है। इस Head Constable पर कैंटीन के सामान में साबुन से लेकर राशन तक चोरी करने का आरोप है। इस Head Constable पर पूरी पुलिस अधिकारियों के साथ नेताओं का भी संरक्षण प्राप्त है, इस जिस कारण अभी तक कोई भी एक्शन इसके खिलाफ नहीं लिया गया है। इसके अलावा जिला सिरमौर में SP रह चुके अधिकारी को भी बड़े नेताओं का संरक्षण है, जिस कारण अभी तक पुलिस इस बड़े अधिकारी और Head Constable पर हाथ नहीं डाल पा रही है। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से बड़ी अपडेट जो है मैंने आपको अभी दी है कि यहाँ पे एक Head Constable और पूर्व SP के ये नज़दीकी थे, तो इनके द्वारा यहाँ पे पेपर जो है उपलब्ध करवाया गया है चार चार लाख रुपए में। तो ऐसे ही अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि और भी नाम इस भर्ती में सामने आने वाले हैं। धन्यवाद फ्रेंड्स।